अभी पूरे दुनिया में COP29 बैठक की चर्चा हो रही है। COP29 बैठक जो है इस साल अजरबैजान के बाकू में हुआ है। ये बैठक 11 से 22 नवंबर तक हुआ है, 22 नवंबर तक हुआ है और ये कंप्लीटली climate change को लेकर के ये बैठक होती रहती है। climate change, ठीक है, जलवायु परिवर्तन को लेकर के ये बैठक हुई है और प्रत्येक वर्ष बैठक होती है कॉप की। कॉप का मतलब होता है conference of parties, conference of parties, ठीक है। तो आखिर ये चीज चर्चा में क्यों आ गई? हर हर साल तो होता ही रहता है climate change पे ये बैठक, लेकिन इस साल चर्चा में क्यों है? क्योंकि इस बैठक में जो है climate change के तरफ से जो डेवलप्ड नेशन है उनके तरफ से एक प्रपोजल दिया गया। ये प्रपोजल था कि 2035 से जो है, ठीक है, 2035 से जो भी विकासशील देश हैं, यानी सभी देशों को जो है 300 बिलियन डॉलर की मदद की जाएगी एनुअली, सालाना 300 बिलियन डॉलर की मदद की जाएगी सालाना, ताकि वो जलवायु परिवर्तन जो हो रहा है उससे वो निपट सके। लेकिन भारत ने इस पे आपत्ति दर्ज कराई है क्योंकि विकासशील देशों के लिए ये 300 बिलियन डॉलर जो है बहुत कम है, ठीक है। उनका डिमांड जो है लगभग डेढ़ ट्रिलियन डॉलर एनुअली का था और उसमें भी ये 300 जो बिलियन डॉलर है वो अभी नहीं दिए जा रहे, वो 2035 से दिए जाएंगे, ठीक है। तो भारत ने एक, एकदम कड़ी आपत्ति दर्ज की है कि एक तो इतना कम अमाउंट है और ऊपर से वो 2035 से दी जाएगी, तो ये बिल्कुल ही गलत है। ये कंप्लीटली जो है जो डेवलप्ड नेशन है उनको फेवर करता है ये प्रपोजल, और जो विकासशील देश है, एक्चुअली में इस मीटिंग को कोई पता ही नहीं है कि विकासशील देशों के पास क्या चुनौतियां है और उनसे लड़ने के लिए उनको कितनी आर्थिक मदद की जरूरत है। तो भारत के साथ साथ कई विकासशील देशों ने इसका समर्थन किया, हालांकि चीन जैसे देश जो है चुप रहे वहां पे और इसका मूक समर्थन दिखे, ठीक है। इसके बाद से कुछ और प्रपोजल था, जैसे कि 2025 में जो है जो रियल मेजर किया जाएगा, यानी कि जो इक्यासी परसेंट जो है कार्बन इमिशन 1990 के लेवल से कम करना है, ठीक है, 81% कम करना है। 1990 का जो लेवल था कार्बन इमिशन का, उसमें 81% तक रिड्यूस करना है। अब रिड्यूस करने के कई सारे तरीके हैं, इलेक्ट्रो जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है, ग्रीन एनर्जी है, उसको प्रमोट करके। इसका जो COP29 का जो डील है उसका जो रिव्यू मीटिंग जो है 2030 में रखा गया है। 2026-27 में भी इसको जो है एनुअली रिपोर्ट किया जाएगा कि कितना क्या प्रोग्रेस चल रहा है। climate change को लेकर के यूनाइटेड नेशन का जो मेन एजेंसी है वो है यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन और climate change. तो हमेशा से ही जो विकसित देश है वो डोमिनेट करते हैं और विकासशील देशों को, लेकिन इस बार भारत ने करारा जवाब दिया है कि विकासशील देशों को ध्यान में रख करके योजना बनानी चाहिए, क्योंकि जलवायु परिवर्तन कुछ ऐसा नहीं कि एक देश में हो रहा है तो इसका असर दूसरे देश में नहीं पड़ेगा, पूरी दुनिया में एक साथ ही इसका असर पड़ता है। इसलिए सभी देशों को जो है अपना आर्थिक निजी लाभ भूल करके आगे आना चाहिए।